Hello friends, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर और आज हम आपके लिए लेकर आए हैं दो कच्चे आलू का बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी और tastynasta. आप एक बार इस नाश्ते को बनाकर खाएंगे तो बार बार बनाना चाहेंगे। ये खाने में बहुत ही ज़्यादा tasty होने के साथ साथ बहुत ही जल्दी बनकर तैयार हो जाता है और बहुत ही कम चीज़ों से बनकर तैयार होता है। तो चलिए फ्रेंड, बिना किसी देरी के फटाफट से इस नाश्ते को बनाना स्टार्ट करते हैं। लेकिन उससे पहले दोस्तों, अगर आप इस चैनल पर नए हैं और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से सब्सक्राइब कर लें। साथ में जो घंटी आती है उसे भी ज़रूर प्रेस कर दे ताकि हमारे चैनल पर जब भी नई वीडियो आए उसकी नोटिफिकेशन यानी कि मैसेज आपको मिल सके और आप फटाफट से वीडियो को वॉच कर सके। तो चलिए फ्रेंड, बिना किसी देरी के फटाफट से इस नाश्ते को बनाना स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड, इस नाश्ते को बनाने के लिए यहाँ पर हम इस्तेमाल करेंगे कच्चे आलू। तो यहाँ पर हमने दो मीडियम साइज़ के कच्चे आलू लिए हैं, इन्हें हमने अच्छे से पील कर लिया है और एक प्याज हमने ली है, उसे भी हमने अच्छे से छील लिया है। तो अपने आलूओं को अब हम कट करेंगे। तो कट करने के लिए आपको इस तरह से इसके छोटे-छोटे पीसेस यानी कि क्यूब कट करने हैं ताकि इसे पीसने में आसानी हो। तो जितने छोटे हो सके उतने छोटे आपको पीसेस इस तरह से कट कर लेने हैं। उसके बाद हम सेम साइज़ के प्याज भी कट करेंगे। तो प्याज हमारी बहुत जल्दी पिस जाती है, तो इसे हम इस तरह से लंबाई में कट कर लेंगे। तो देखिए सारी चीज़ों को हमने अच्छे से कट कर लिया है। तो अब इसे हम फटाफट से वॉश कर लेंगे। तो अब इसे पीसने के लिए हमें चाहिए होगा एक जार। तो एकदम मीडियम साइज़ वाला जार लेंगे ताकि सारी चीज़ें अच्छे से पीस जाएं। उसके बाद हमने जो अपने आलू और प्याज को वॉश करके रखा था उसे हम इसमें ऐड कर देंगे। उसमें आपको पानी वगैरह ऐड नहीं करना है क्योंकि हमारी आलू और प्याज में ऑलरेडी पानी होता है। तो इसमें आपको डालना है सिर्फ दो हरी मिर्च। हरी मिर्च आप अपने स्पाइस के अकॉर्डिंग ही डालिएगा। तो हरी मिर्च को हमने हाथों से ही तोड़कर डाल दिया है। इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे एक चौथाई चम्मच जितना साबुत जीरा। इससे हमारे नाश्ते में बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आएगा। साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ी सी कड़ी लीव्स। कड़ी लीव्स का टेस्ट इस नाश्ते में बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है, तो इसे स्किप बिल्कुल भी मत कीजिएगा। तो अब इन सभी चीज़ों को हम अच्छे से पीस लेंगे। तो चलिए फ्रेंड, फटाफट से इसे हम पीस लेते हैं। पर हमारे आलू का बैटर अच्छे से तैयार हो चुका है। इसे हमने अच्छे से पीस लिया है। इसके अंदर कोई भी गुठलियाँ वगैरह नहीं होनी चाहिए, ये आप मेक श्योर कर लीजिएगा। तो अब हम एक बोल ले लेंगे और अपने सारे पेस्ट को हम इसमें ऐड कर देंगे। तो यहाँ पर आप इसे चम्मच से चलाकर देख सकते हैं। अगर आपको इसके अंदर लम्स लग रहे हैं तो आप उसे निकाल सकते हैं, क्योंकि इस नाश्ते में अगर लम्स रहेंगे तो हमारा नाश्ता बीच से ब्रेक हो जाएगा। तो इसलिए आपको मेक श्योर करना है कि इसके अंदर कोई भी लम्स ना रहे। इसके बाद अब हम इसमें ऐड करेंगे थोड़े से स्पाइस। तो सबसे पहले हम इसमें डालेंगे आधा छोटा चम्मच जितना रेड चिली पाउडर। साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे एक छोटा चम्मच जितना गरम मसाला पाउडर। इसके बाद अपने नाश्ते को थोड़ा सा चटपटा बनाने के लिए हम इसमें ऐड करेंगे आधा छोटा चम्मच जितना चाट मसाला पाउडर। अगर आपके पास चाट मसाला नहीं है तो आप इसकी जगह पर दही का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे स्वाद अनुसार नमक और थोड़ा सा हम इसमें ऐड करेंगे फ्रेश बारीक कटी हुई हरी धनिया। सारे मसालों को हम इस पेस्ट में अच्छे से मिक्स कर देंगे। आप चाहें तो इसमें और भी ज़्यादा स्पाइसेस ऐड कर सकते हैं। जो भी टेस्ट आपको पसंद है उस टेस्ट का आप इसे बना सकते हैं। आप इसमें गार्लिक, अदरक वगैरह भी ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पर सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करने के बाद अब हम इसमें ऐड करेंगे आधा कप जितनी सूजी। तो सूजी आप महीन या मोटी कोई भी इस्तेमाल कर सकते हैं, जो भी आपके घर में हो। तो बस आधा कप जितनी सूजी डालकर हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और जैसे जैसे आप सूजी मिक्स करते जाएंगे आप देखेंगे कि सूजी हमारे बैटर को अच्छे से अब्जॉर्ब कर लेगा। लेकिन आपको इसके अंदर बिल्कुल भी पानी ऐड नहीं करना है क्योंकि हमें इसका एक थिक बैटर चाहिए। तो देखिए इस तरह से आपको इसे दो से तीन मिनट के लिए अच्छे से फूलने के लिए छोड़ देना है। दो से तीन मिनट में हमारी सूजी काफ़ी अच्छे से फूल जाती है। तो चलिए फ्रेंड, इसे अब हम रेस्ट पे छोड़ देते हैं, तब तक कि अपनी हम चटनी की तैयारी कर लेते हैं।
तो फ्रेंड्स, चटनी बनाने के लिए सबसे पहले हम जार ले लेंगे, उसमें हम ऐड करेंगे थोड़ी सी धनिया। तो धनिया की जो क्वांटिटी होगी वो सबसे ज़्यादा होगी। आप चाहें तो यहाँ पर थोड़े से पुदीने के पत्ते भी ऐड कर सकते हैं। साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे दो कलियाँ लहसुन की। अगर आप लहसुन नहीं खाते हैं तो आप लहसुन को स्किप कर सकते हैं। एक गांठ हम इसमें ऐड करेंगे अदरक का टुकड़ा। चार से पाँच हम इसमें ऐड करेंगे हरी मिर्च। हरी मिर्च आप अपने स्पाइस के अकॉर्डिंग ही डालिएगा। इसके साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे थोड़े से रोस्टेड चने, तकरीबन दो छोटे चम्मच जितना। तो ये बहुत ज़्यादा नहीं डालना है आपको। इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे स्वाद अनुसार नमक। नमक डालने के बाद अब हम इसमें ऐड करेंगे एक चौथाई चम्मच जितना साबुत जीरा। इसके साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा नींबू का रस। इससे हमारी चटनी बहुत ही ज़्यादा चटपटी लगेगी। तो इस तरह से सारी चीज़ों को डालने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे एक चौथाई कप जितना पानी और इसे हम अच्छे से पीस लेंगे। तो चलिए फ्रेंड इसे पीस लेते हैं। तो यहाँ पर हमारी ये थिक सी चटनी रेडी हो चुकी है। हमने यहाँ पर रोस्टेड चने का इस्तेमाल किया है। इससे हमारी जो चटनी होगी वो बिल्कुल भी पानी नहीं बनेगी। तो चटनी को हम एक दूसरे बोल में ट्रांसफ़र कर लेंगे और अब चलते हैं अपने नेक्स्ट स्टेप पर।
तो फ्रेंड, तीन से चार मिनट हो चुके हैं और हमारी सूजी काफ़ी अच्छे से फूल गई। आप इसे हाथों से इस तरह से मैश करके भी देख सकते हैं। जब ये अच्छे से मैश हो जाए, इसका मतलब कि हमारी सूजी अच्छे से फूल गई है। तो अब इस टाइम पर हम चलेंगे अपनी गैस की तरफ। यहाँ पर हम एक पैन ले लेंगे। पैन में हम डालेंगे आधा छोटा चम्मच के करीब तेल और तेल को हम अच्छे से गर्म कर लेंगे। जैसे ही हमारा तेल हल्का सा गर्म हो जाएगा, अपने तैयार किए हुए मिश्रण को हम इसमें ऐड कर देंगे, यानी कि सूजी का हमने जो बैटर तैयार किया था उसे हम इसमें ऐड कर देंगे। तो यहाँ पर आपको ये मिश्रण बहुत ज़्यादा गाढ़ा लग रहा होगा, लेकिन आपको इसके अंदर पानी वगैरह कुछ भी ऐड नहीं करना है। आपको इसी तरह से इसे अच्छे से मिक्स करते हुए पकाना है। तो दो से तीन मिनट में ये काफ़ी अच्छे से पक जाता है। बिल्कुल मीडियम फ्लेम पर आपको इसे बराबर चलाते रहना है। तो बस एक से दो मिनट में हमारा जो सारा मिश्रण है वो अच्छे से कुक हो जाएगा और ये एकदम ठीक हो जाएगा। इस तरह से आटे यानी कि डो की फॉर्म में आने लगेगा। तो जब तक ये अच्छे से पक नहीं जाता तब तक कि आपको इसे अच्छे से कुक करना है। जब ये अच्छे से कुक हो जाएगा तब आप इसे हाथों में इस तरह से बाइंड करके देख सकते हैं। तो ये साइन है कि हमारा जो बैटर है वो काफ़ी अच्छे से कुक हो चुका है। तो अब इसे हम ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। तो हमारी आलू सूजी का मिश्रण काफ़ी अच्छे से ठंडा हो चुका है। तो बस दो से तीन मिनट में ये काफ़ी अच्छे से ठंडा हो जाता है। इसे आपको प्रॉपर ठंडा नहीं करना है। तो अब इसे हम एक बोल में ट्रांसफ़र कर लेंगे ताकि हम इसे अच्छे से मसल सकें। तो देखिए, आपको इसे अच्छे से मसलना है तकरीबन दो से तीन मिनट के लिए, ताकि इसके अंदर जो भी लम्ब्स वगैरह हो वो निकल आए और हमारा जो आटा है वो अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। क्योंकि हमें इस नाश्ते को बेल कर बनाना है, इसलिए आपको मेक श्योर करना है कि आपको इसे दो से तीन मिनट के लिए अच्छे से मसल कर चिकना कर लेना है, एकदम आटे की तरह। तो जब आपको लगे कि ये काफ़ी अच्छे से चिकना हो चुका है, तब आपको इसे दो भाग में डिवाइड कर लेना है और अपने दोनों भाग को अच्छे से स्मूथ कर लेना है हाथों से। इसके बाद इस तरह से इसे चकले पर रखना है और इसे अब हम बेलना स्टार्ट करेंगे। तो बहुत ही आपको हल्के हाथों से इसे बेलना है। साइड में इसके क्रैक्स आएँगे, लेकिन आपको इसे इसी तरह से बेलना है। तो थोड़े बहुत क्रैक्स आएँगे, उसे हम बाद में निकाल देंगे, लेकिन आपको इसे प्रॉपर बेलना है। कहीं से मोटा और कहीं से पतला नहीं होना चाहिए, एक समान बेलना है। जैसे ये बेल कर रेडी हो जाएगा, हम इसे एक ग्लास की हेल्प से इस तरह से कट कर लेंगे। आप चाहें तो बोल की हेल्प से भी कट कर सकते हैं। तो इसके हम राउंड सर्कल निकाल लेंगे, यानी कि राउंड पूड़ियाँ निकाल लेंगे और जो भी साइड का आटा बचा होगा उसे हम इस तरह से निकाल देंगे और उसकी हम फिर से लोई बनाकर बेलेंगे और इसी तरह से पूड़ियाँ बना लेंगे। तो चलिए फ्रेंड, फटाफट से इसी तरह से अपने सारे नाश्ते को बनाकर रेडी कर लेते हैं।
तो फ्रेंड, हमने अपने सारे नाश्ते को बनाकर रेडी कर लिया है। तो अब इन्हें हम फ्राई करेंगे। तो फ्राई करने के लिए हम तेल को गर्म होने के लिए रख देंगे। एकदम हाई फ्लेम पर तेल को गर्म करना है। जैसे ही हमारा तेल गर्म हो जाएगा, एक एक करके हम अपनी सारी पूड़ियों को इसमें ऐड करेंगे और गैस की फ्लेम एकदम हाई रखेंगे ताकि हमारा जो नाश्ता है वो बिल्कुल भी ऑयली ना बने। तो देखिए यहाँ पर हमारी जो पूड़ियाँ हैं वो काफ़ी अच्छे से क्रिस्पी हो रही है और बहुत ही अच्छे से फूली फूली बनती है। आप देख सकते हैं कितनी जल्दी ये कुक हो जाती है। मात्र दो से तीन सेकंड में हमारा ये नाश्ता बनकर रेडी हो जाता है और बहुत ही ज़्यादा फूला फूला और क्रिस्पी बनता है। आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा टेम्पटिंग लग रहा है। तो इसी तरह से अपने दूसरे बैच को भी हम फ्राई करेंगे। तो मेक श्योर कीजिएगा एक बार में जितने पैन में फ्राई हो सके नाश्ते उतने ही नाश्ते को डालिएगा। अगर आप एक साथ सारे नाश्ते को पैन में डाल देंगे तो हमारे तेल का जो टेम्परेचर है वो एकदम लो हो जाएगा और पूड़ियाँ आपस में चिपकने लगेंगी। तो मेक श्योर कीजिएगा कि इन पूड़ियों को फ्राई करते समय आपको अपनी गैस की फ्लेम को एकदम हाई रखना है और जितनी पूड़ियाँ फ्राई हो सके उतनी ही पूड़ियों को फ्राई करना है। तो देखिए यहाँ पर हमारा पैन थोड़ा सा ज़्यादा बड़ा है, इसलिए हम इसमें ज़्यादा पूड़ियों को फ्राई कर सकते हैं। लेकिन अगर आपका छोटा है तो आप एक से दो ही पूड़ियों को फ्राई कीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड, इसी तरह से अपने सारे नाश्ते को फ्राई कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, बनकर रेडी हो चुका है हमारे ये कच्चे आलू का बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी और tasty nasta. और आप देख सकते हैं देखने में कितना ज़्यादा टेम्पटिंग लग रहा है, खाने में उससे भी ज़्यादा क्रिस्पी और tasty होता है और अंदर से बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट, ऊपर से बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी। इसे आप किसी भी सब्जी, अचार या फिर चटनी के साथ इंजॉय कर सकते हैं। I hope आपको हमारी आज की वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। हम मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में ऐसी ही नई मज़ेदार रेसिपीज़ के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। Bye and take care and thanks for watching.